हलो दोस्तों क्या आपको कुछ मीठा खाने का मन है तो चलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुती टेस्टी गुलाब जामून वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें तो गुलाब जामून बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप नॉर्मल दूट और उसी के साथ हमें चाहिए एक पैकेट गुलाब जामून का ये इंस्टन पैकेट है हम जटपट घर पे बना सकते हैं इसलिए हमने ये लिया है आप भी इसको ले सकते हैं अब टाकेट को हम काट देंगे और एक बर्तन में उसको डाल देंगे फिर धीरे धीरे करके उसपे दूड डालेंगे और एक अच्छा सा डो बना देंगे जैसे ही हमारा डो तयार हो जाता है हम उसको पांच मिनिट के लिए धके रख देंगे पांच मिनिट हो चुके हैं अब हम डो को निकाल के देखेंगे और दोनों हातों में घी लगा कर उसके चोटे-चोटे बॉल्स बनाएंगे देखिए धीरे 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 र पांच मिनिट रहा झाल दो कर दो कर दो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने धीरे धीरे बॉल्स बनाकर तीस बॉल बना दिये हैं अब हम इसको डीप फ्राइ करेंगे अब हम कराई पे तेल डालेंगे और हमारे जो छोटे छोटे बॉल्स बनाए थे उसको बारी बारी से तेल में डालेंगे और डीप फ्राइ करेंगे अब तेल या घी का इस्तेमाल कर सकते हैं हमने यहां पे तेल लिया है दोनों तरफ फ्राइ करेंगे जब तैकि यह गोल्डेन ब्राउन नहीं हो जाता टेमपरेचर को आप लो कर डीजेगा अब गुलाब जामुन बनाने के लिए हमें चाशनी चाहिए जिसके लिए हमने दो कप पानी और दो कप चीनी लिया है इक्वल एमाउंट में उसको हम गरब कर देंगे और गरब होने के बाद कुछ इस तरीके से यह दिखेगा अब हमारी गुलाब जामुन तयार है गोल्डिन ब्राउन हो चुके है अब हम इसको एक प्लेट पे निकाल देंगे गर्मा गरम अब हमने जतने भी गुलाब जामुन रखे थे उसको हम हमारे चाशनी में डाल देंगे धीरे धीरे करके वाओ यमी कितना टेस्टी लग रहा है अब अब अगर आप चाहे तो इसको गर्मा गरम खा सकते हैं या तो दो गंटे रखने के बाद जब चाशनी के अंदर चली जाए तब खा सकते हैं या तो फिर आप इसको रिफ्रिजरेटर के अंदर थंडा करके भी खा सकते हैं वैसे मुझे तो नॉमल ही पसंद है तो इस पानी आ गया होगा तो इसी बात पे वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए हमारे टीस्टी गुलाब जामून बिलकुल तैयार है अब हम इसको बैट के जरूर खाएंगे आप भी बनाएं और हमें कॉमेंट सेक्शन पर लिख के बताएं कि कैसा बना है थैंक यू फर वच्छिं दिस वीडियो बाइबाई टेक कैर सी यू इन मैं नेक्स वीडियो